श्री सदगुरु महाराज की जय। संत मत के वर्तमान आचार्य पूज्यपाद महर्षि हरिनंदन परमहंस जी महाराज का प्रवचन। राम को हमारी इन्द्रियाँ नहीं जान सकती। धर्मानुरागी सज्जन वृंद, आदरणीय माताओं तथा भक्तिमती बहनों, जब भगवान श्री राम वन में भ्रमण करते हुए वाल्मीकि जी के आश्रम में पहुंचे तो उनके स्वरूप के संबंध में वाल्मीकि जी ने कहा, राम स्वरूप तुम्हार, वचन अगोचर बुद्धि पर, अविगत अलख अपार, नेति नेति नित निगम कह। हे राम, आपके स्वरूप का कोई बोलकर उसका वर्णन करे, यह संभव नहीं है। आपका स्वरूप वचन अगोचर बुद्धि पर है। उस राम को हमारी इन्द्रियाँ नहीं जान सकती, इसलिए कि वे इंद्रियातीत हैं। तब जानेंगे कौन? शरीर में जो चेतन आत्मा है, उसी के द्वारा राम का दर्शन होगा। कब दर्शन होगा? जब जीव के ऊपर के सब आवरण हट जाएँ। सब कोई जानते हैं कि दूध में घी रहता है, लेकिन जब तक दूध के साथ घी मिला हुआ है, तब तक उससे पूरी छानने का काम नहीं हो सकता। पूरी छानने का काम तब होता है जब दूध से घी को अलग कर लेते हैं। ठीक उसी तरह से शरीर इंद्रियों के घेरे में जब तक चेतन आत्मा है, तब तक राम का दर्शन नहीं होगा। शरीर के दर्शन से माया वाला लाभ अवश्य होता है, लेकिन इस दर्शन से आवागमन का चक्र छूट नहीं सकता। उदाहरण स्वरूप, भगवान श्री राम के पिताजी ने अपने पूर्व जन्म में हजारों वर्षों तक तपस्या की। उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान ने शगुन रूप धारण करके उनको दर्शन दिया। वह रूप इतना सुंदर था कि उसका दर्शन करके वे मुग्ध हो गए। दर्शन करके अघाते नहीं थे, एक टक से देख रहे थे। भगवान श्री राम ने कहा, वरदान मांगो। अब ये सोचने लगे, क्या मांगूं? कुछ भी मांगूंगा तो ये वरदान देकर फिर अंतर्ध्यान हो जाएंगे, इसलिए ऐसा वरदान मांग लूं जिससे इनका दर्शन हमेशा होता ही रहे। उन्होंने वर मांगा कि आप ही के समान हमको पुत्र हो।
भगवान ने कहा, ठीक है, ऐसा ही होगा। मैं अपने समान कहाँ खोजूंगा? मैं ही तुम्हारे यहाँ पुत्र रूप में अवतार लूंगा, लेकिन अभी तुमने भारी तपस्या की है, इसीलिए इस समय इस शरीर को त्याग कर तुम पहले स्वर्ग लोक जाओ, वहां दीर्घ काल तक स्वर्ग के सुखों को भोगो, उसके बाद तुम्हारा जन्म अयोध्या नगरी में होगा, वहां के तुम राजा बनोगे। उसी अवसर पर मैं तुम्हारे यहाँ पुत्र रूप में अवतार लूंगा। साधारण व्यक्ति का साधारण व्यक्ति के यहाँ पुत्र का जन्म होता है तो माता पिता के मन में कितनी प्रसन्नता होती है। कैसा भी पुत्र क्यों न हो, जब वह खेलता है, किलकारियां मारता है, तो माता पिता के मन में बड़ी प्रसन्नता होती है। जिनके यहाँ भगवान ही अवतार लें उनको कितना सुख होगा, कहा नहीं जा सकता। वे तो अद्भुत लीला करके दिखलाएंगे जो साधारण बच्चा उस तरह से करके नहीं दिखला सकता। छोटे बच्चे को कहीं नहीं देखे होंगे कि सोकर उठने पर माता पिता को प्रणाम करे, लेकिन भगवान श्री राम ने लिखा है, प्रात काल उठ के रघुनाथा, मातु पिता गुरु नावही माथा। प्रातः काल भगवान श्री राम सोकर उठने के बाद जब माता पिता और गुरु को प्रणाम करते थे तो माता पिता को कितनी प्रसन्नता होती होगी। भगवान को पुत्र रूप में प्राप्त करके महाराज दशरथ जी को बहुत सुख हुआ, लेकिन दुख का अंत नहीं हुआ। दुख तो इतना हुआ कि उनके वियोग में प्राण भी त्यागना पड़ा। जिस स्वर्ग सुख को पहले भोग कर अयोध्या नगरी में जन्म लिए, उसी स्वर्ग में गए। स्वर्ग के संबंध में भगवान श्री राम ने स्वयं कहा, स्वर्ग स्वल्प अंत दुखदाई। स्वर्ग में भी सब दिन रहना नहीं होता, पुण्य छीन हो जाने पर वहां से मृत्यु लोक में आना पड़ता है, फिर आवागमन का दुख भोगना पड़ता है। सभी देहधारियों में विकार उत्पन्न होते हैं, यथा काम, क्रोध, लोभ, मोह आदि। बाहरी दर्शन हो जाने पर विकार मुक्त हो जाए सो नहीं होता। महाराज दशरथ जी कितने सौभाग्यशाली थे जो उनके यहाँ भगवान पुत्र रूप में अवतार लिए, फिर भी वे विकार मुक्त नहीं हो पाए। रामचरितमानस में लिखा है, कोप भवन सुनि सकुचेउ राउ, भय बस अबहुर परई न पाऊ।
जब उन्होंने सुना कि महारानी कैकेयी कुपित हो गई हैं तो डर से उनका पैर आगे नहीं बढ़ रहा है। क्या उनके शरीर में बल कम था? नहीं, बल तो उनको इतना था कि सुरपति बसई बाह बल जाके, नरपति सकल रही रुख ताके। सो सुनी तीय रस गए सुखाई, देखो काम प्रताप बराई। देवताओं के राजा इंद्र को भी भरोसा रहता था कि जब हमारे ऊपर कभी किसी तरह का संकट आवेगा तो महाराज दशरथ हमारे सहायक होंगे। संसार के राजा लोग उनका रुख देखते रहते थे कि महाराज दशरथ का क्या आदेश होता है। ऐसे सौभाग्यशाली थे, पर काम विकार के कारण जीव को नरक की ओर धकेल देता है। बाहरी दर्शन से इस विकारों का नाश नहीं होता। विभीषण ने रावण से कहा था, काम क्रोध मद लोभ सब नाथ नरक कर पंथ। इन विकारों से छूटना कब होता है? जब इस शरीर रूप समुद्र में डुबकी लगाते हैं, अपने को अंतर्मुख करते हैं, तब इंद्रियों के संग से छूटते हैं। इंद्रियों का संग छूट जाने पर, शरीर के सभी आवरण उतर जाने पर, तब चेतन आत्मा को अकेलेपन का की हालत में अपने स्वरूप का ज्ञान होता है, आत्म साक्षात्कार होता है और परमात्म स्वरूप का दर्शन होता है। संत लोग कहते हैं कि लोगों, अगर सारे दुखों से छूटना चाहते हो, अपने ऊपर के आवरणों को दूर करो। यह ध्यान योग के द्वारा होगा। अवश्य ही बाहरी भक्ति के द्वारा पहले हम अपनी श्रद्धा को उस ओर जोड़ते हैं और उस ओर चलने के योग्य अपने को बनाते हैं। यह शरीर सब दिन नहीं रहेगा। स्वयं भगवान श्री राम ने कहा, जो परलोक यहाँ सुख चाहो, सुनी मम वचन हृदय दृढ़ गहो। अगर परलोक में भी सुख चाहते हो तो मेरी बात सुनकर उसे हृदय में धारण करो। मतलब यह है कि सब दिन इस शरीर में रहना नहीं होगा, एक दिन सब कुछ छोड़कर जाना पड़ेगा। साथ जाने वाला कौन सा धन है? संस्कार रूपी कर्म। अपने दादाजी पिताजी के लिए सोचें कि वे लोग बहुत संपत्ति अर्जन किए, लेकिन कुछ भी साथ नहीं ले गए।
संत महापुरुषों ने कहा, जीवन में उत्तम कर्म करो, अपने द्वारा लोगों को सुख पहुंचाओ। लोगों को जो सुख पहुंचाते हैं उनका जीवन धन्य होता है। धन्य कवन जो पर उपकारी। अपने लिए तो सब कोई जीते हैं, संसार के लोगों को जो सुख पहुंचाते हैं असल में संत वे ही हैं। संत सहई दुख पर हित लागी। संत केवल वेश से कोई नहीं होता। महात्मा गांधी को सन्यासी का वेश नहीं था, फिर भी महात्मा कहलाए। लोग बापू और राष्ट्रपिता भी कहा करते थे। ऐसा जीवन हम जिए जिससे संसार के लोगों को हमारे द्वारा सुख मिले। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने लिखा है, अरब खरब लो द्रव्य है, उदय अस्त लो राज, जो तुलसी निज मरण है तो आवे के ही काज। अरब खरब सम बहुत अधिक संपत्ति है, बहुत बड़ा राज्य हासिल कर लिए हैं, लेकिन यदि शरीर छूटने वाला है तो वह संपत्ति किस काम में आएगी? शरीर छूटने पर कुछ साथ नहीं जाएगा। Kabir साहब कहते हैं, Kabir शोधन संचये जो आगे को होय, माथ बढ़ा माथ चढ़ाए गाठरी जात न देखा कोई। उस धन की कमाई करो जो धन तुम्हारे साथ जा सके। साथ जाने वाला धन है अपना उत्तम कर्म, शुभ कर्म, जिस कर्म के फलस्वरूप आगे का जीवन सुखमय बनता है। इस शुभ कर्म का भोग एक न एक दिन समाप्त हो जाता है, लेकिन परमात्मा की भक्ति जो करते हैं वह समाप्त नहीं होता। उसके लिए कहा, दिन दिन बढ़त सवाई, राम धन कबहु न लागे काई। इस भजन को करने में ही मनुष्य शरीर की सार्थकता है। परमात्मा का भजन करते रहेंगे तो दोनों जीवन, इहलोक और परलोक, सुखमय हो जाएगा। मैं विशेष नहीं कहना चाहता। अब मंत्री महोदय जी, जिनका जीवन मानव कल्याण में बीत रहा है, बड़ी सराहना इनकी होती है। अपने द्वारा लोगों का बहुत बहुत कल्याण करना चाहते हैं कि लोग सुख की हालत में रहे। महात्मा गांधी जी का भी यही ख्याल था। ऐसे नेता हमारे देश में हो तो राम राज्य यहीं पर हो जाएगा। संत लोग शासन करने के लिए नहीं जाते, पर वे ज्ञान की बात सिखाते हैं। वे कहते हैं कि जो कर्म अभी कर रहे हो यही तुम्हारा आगे के लिए सहारा होगा। कर भला होवे भला, करके भलाई देख ले, कर बुरा होवे बुरा, करके बुराई देख ले। उत्तम जीवन बितावे। भगवान Shri Krishna भी ध्यान करते थे। उन्होंने कहा, ब्राह्मे मुहूर्ते उत्थाय, वे ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाते थे और हाथ मुंह धोकर ध्यान भजन करते थे। ऐसा करने पर प्रसन्नता से उनका रोम रोम खिल उठता था। ध्यान करने से शांति आती है। बाहरी बहुत संपत्ति, सारी संपत्ति के प्राप्त हो जाने से, बहुत ऊंचे पद पर चले जाने से शांति नहीं आती। इसका भेद संत महापुरुष बतलाते हैं, जो अपनी रहनी को अच्छा बनाकर रखते हैं, पाप कर्म से अपने को अलग रख पाते हैं, उन्हीं से ध्यान हो पाता है। अगर संतों के ज्ञान को लोग अपना लें तो सुरक्षा व्यवस्था में जो बहुत बहुत खर्च करना पड़ता है, खर्च में कमी आ जाएगी। लोग पाप कर्म छोड़ देंगे, अधर्म नहीं करेंगे, झूठ, चोरी, नशा, हिंसा, बेविचार नहीं करेंगे, मादक द्रव्यों का सेवन नहीं करेंगे, तो राज्य में सुख और शांति छा जाएगी, पुलिस की आवश्यकता नहीं रहेगी। अगर नेता लोग इस बात को जानकर इसका प्रचार करें तो बहुत बड़ा उपकार हो जाएगा। संत मत के वर्तमान आचार्य पूज्यपाद महर्षि हरिनंदन परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन वेदांत योग आश्रम गौशाला भागलपुर में दिनांक दो सात दो हजार नौ ईस्वी को तुलसी जयंती के शुभ अवसर पर हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।